तो फ्रेंड्स, आज हम बची हुई methi की भाजी से एक इतना बढ़िया टेस्टी रेसिपी बनाएँगे, जिसको आप नाश्ते में भी ले सकते हैं और लंच, डिनर सब में ले सकते हैं। तो यहाँ पर बची हुई methi की भाजी को मैंने मैशर से मैश कर लिया है। इसमें दो चम्मच बेसन ऐड किया, साथ में एक कटोरी मैंने यहाँ पर आटा ऐड किया है और इसमें लाल मिर्च पाउडर, साथ में है अजवाइन एक चम्मच और नमक। इसको हम अच्छी तरह से बिना पानी की सहायता के इसको अच्छी तरह से एक सॉफ्ट डो बना लेंगे। आपको इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं लगाना पड़ेगा क्योंकि भाजी के साथ पानी सा ये पानी रहता है इसमें, तो हम इसको मिक्स करके इसका डो बना लिए हैं। देखिए डो तैयार हो गया है, इसको दो मिनट मैंने रख दिया था। अब हम इसकी एक मीडियम से थोड़ा बड़े साइज़ का इसका एक लोई बनाएँगे। जैसे कि आप देख रहे हैं रोटी से ये थोड़ी ज़्यादा बड़ी है और इसमें थोड़ा सा आटा स्प्रेड करके इसके तिकोने आकार का हम पराठा सेकेंगे। तो पराठा बेल कर तैयार हो गया है। अब यहाँ पर पैन में मैंने ऑयल लगाया और ऑयल लगाने के बाद इसको हमको धीमी आंच पर लो फ्लेम पर ही सेकना है क्योंकि ये थोड़ा मोटा है तो ये सेकने में टाइम लेगा, लेकिन ये इतना टेस्टी रहेगा। आप इसे अचार के साथ, सब्ज़ी के साथ, किसी के साथ भी खा सकती हैं। मुझे तो ये खीर के साथ अच्छा लगता है तो मैंने खीर के साथ सर्व किया। तो एक बार ट्राई करिएगा कि आपको कैसा लगा। इसे आप बच्चों के टिफ़िन में भी दे सकते हैं, उन्हें बहुत पसंद आएगा।